हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे मटन पुलाव। सबसे पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में दिया हुआ बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आगे की कोई भी वीडियो मिस ना हो। सबसे पहले मटन को मैरिनेट करने के लिए एक मिक्सिंग बॉल लेंगे, उसमें साफ आधा किलो मटन डाल देंगे, दो तेज़पत्ता, दो दालचीनी का टुकड़ा, तीन से चार लौंग, तीन इलायची और टू टेबलस्पून दही डाल देंगे। Ginger garlic paste two teaspoon, जीरा पाउडर वन टीस्पून, धनिया पाउडर टू टीस्पून, नमक वन टीस्पून, काली मिर्च का पाउडर वन टीस्पून और क्रश्ड किया हुआ green chilli one tablespoon, half lemon juice डाल देंगे और Mustard Oil two tablespoon डाल देंगे इसमें। ये सबको अच्छे से मिला लेंगे और इसको साइड में रख देंगे एक घंटा। अब हम एक प्रेशर कुकर लेंगे, उसमें टू टेबलस्पून ऑयल गरम करेंगे। जो मैरिनेट करके रखा हुआ मटन को डाल देंगे और इसको पाँच मिनट के लिए हम सौटे करेंगे और इसमें दो कप पानी ऐड कर लेंगे। इसका कवर लगा लेंगे और तीन व्हिसल आने तक इसको कुक करेंगे। गैस रिलीज होने के बाद हम चेक करेंगे। मटन 80 परसेंट कुक हो गया है। अब हम एक हेवी बॉटम पैन लेंगे, उसमें वन टेबलस्पून घी डालेंगे और टू टेबलस्पून कुकिंग ऑयल डालेंगे। गर्म होने के बाद यहाँ पे तीन प्याज स्लाइस लेंगे हम। इसको हम फ्राई करेंगे जब तक प्याज थोड़ा गोल्डन कलर ना हो जाए। फिर इसमें हम 10 से 12 काजू और 8 से 10 किशमिश डाल देंगे। इसको भी प्याज में फ्राई कर लेंगे और आधा प्याज और नट्स को हम निकाल लेंगे और आधा प्याज को हम रहने देंगे मटन पुलाव कुक करने के लिए। इसमें हम चार Green chilly, चार कार्डमम और एक दालचीनी का टुकड़ा डाल देंगे। One teaspoon ginger garlic paste डाल देंगे। इसको सटे करेंगे, इसका रॉ स्मेल जब तक चला ना जाए। एक कटा हुआ टमाटर डाल देंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा मिंट लीफ फ्लेवर के लिए इसको भी मिला लेंगे।
यहाँ पर वन टीस्पून सॉल्ट या स्वाद के अनुसार सॉल्ट डालेंगे। हाफ टी स्पून जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर डाल देंगे। ये सबको मिला लेंगे अच्छे से और इसको हम सात से आठ मिनट कुक होने के लिए छोड़ेंगे, जब तक टमाटर थोड़ा सॉफ्ट एंड मौसी ना हो जाए। ये हमारा टमाटर सॉफ्ट हो गया है। अब हम पका हुआ मटन को डालेंगे। मटन को मिक्स कर लेंगे। पाँच मिनट के लिए इसको सौटे करेंगे। इसका कलर भी अच्छा आ गया है। इसमें थोड़ा सा धनिया पत्ता ऐड कर लेंगे, मिला लेंगे अच्छे से। अब हम इसमें चावल डालेंगे। मैं पहले से आधा घंटा पहले से long grain Basmati rice को पानी में भिगो के रखी थी। चावल को डाल देंगे। हम इसको हल्का मिलाएंगे क्योंकि चावल भीग के था, बहुत सॉफ्ट है। चावल को एक से दो मिनट के लिए हल्का सौटे करेंगे। यहाँ पे दो कप चावल ली हूँ तो चार कप इसमें पानी ऐड कर लेंगे। अगर प्रेशर कुक करना होता तो तीन कप पानी दे सकते हैं। अब हम इसका लीड लगा देंगे और हाई फ्लेम में कुक करेंगे जब तक इसका पानी पूरा ऑब्जर्व हो जाए। यहाँ पर पानी पूरा ऑब्जर्व हो गया है और चावल भी अच्छे से कुक हो गया है। अब हम इसको हल्का साइड से मिक्स करेंगे और इसके ऊपर हम कटा हुआ धनिया पत्ता और फ्राई किया हुआ प्याज और नट्स डाल देंगे। कवर लगा के लो फ्लेम में पाँच मिनट के लिए कुक करेंगे। इसके बाद हम मिला लेंगे। हमारा मटन पुलाव बनके अभी रेडी है। अब इसको गरम गरम सर्व कीजिए रायता और पापड़ के साथ। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए।